Hello friends, welcome to TEACHER'S EMPIRE। आज की इस वीडियो लेक्चर में मैं फिर से डिस्कस करूंगा कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू को, जो कि इंपॉर्टेंट होंगे uttarakhand Lt English की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए। तो चलिए मैं शुरुआत करता हूं आज के वीडियो लेक्चर की। क्वेश्चन नंबर 51 से मैं डिस्कस करूंगा, जो कि मैंने परसों भी एक वीडियो बनाई थी, बट उसमें आंसर्स काफ़ी गलत हो गए थे, इसलिए मैं उसी वीडियो को मैं दोबारा बना रहा हूँ। तो चलिए शुरुआत करता हूँ। Who wrote the novel Morte d'Arthur? Question है आपका कि मोर्टे डी आर्थर नोवेल किसने लिखी थी। ऑप्शंस आपको दिए गए हैं इसमें। फर्स्ट ऑप्शन जो आपको दिया गया है Thomas More, Thomas Malory, William Tyndale या जॉफ्री चौसर। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी थॉमस मैलोरी ने आपका मोर्टे डी आर्थर नाम की नोवेल लिखी थी। अगर बात करूँ मैं ऑप्शन नंबर ए, ए यानी थॉमस मोरे की, तो, तो थॉमस मोरे ने एक बहुत ही फेमस नोवेल लिखा था जिसको हम लोग यूटोपिया के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर सी यानी विलियम टिंडेल, जो कि आप टिंडेल बाइबल करके भी आपने एक वर्ड सुना होगा कि टिंडेल की बाइबल आई थी। और विलियम टिंडेल को हम लोग एक और इनके लिए बहुत ही खास टाइटल है जो कि मैं अपनी पेड क्लासेस में अक्सर बताता हूँ, जो कि है आपका फादर ऑफ इंग्लिश प्रोज के नाम से भी हम किसे जानते हैं, विलियम टिंडेल को जानते हैं फादर ऑफ इंग्लिश प्रोज। और जॉफ्री चौसर की अगर बात करूं तो इन्हें हम फादर ऑफ इंग्लिश पोइट्री भी कहते हैं। इसके साथ साथ हम इन्हें फादर ऑफ इंग्लिश लिटरेचर के नाम से भी हम जॉ-, जॉफ्री चौसर को जानते हैं। चौसर के नाम पे इंग्लिश लिटरेचर में पूरी एक एज भी डिवाइड है, जो कि जिसका कि टाइम पीरियड 1340 से लेकर के 1400 का है, जिसे हम लोग एज ऑफ चौसर के नाम से भी जानते हैं। जॉफ्री चौसर के बहुत सारे इंपॉर्टेंट वर्क जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ट्रॉयलस एंड क्रिसिडे, ध्यान रखना वो आपका क्रिसिडे है, डी ई आता है। और शेक्सपियर का एक वर्क अलग है जिसका नाम ट्रॉयलस एंड क्रिसिडा है। ट्रॉयलस एंड क्रिसिडे जॉफ्री चौसर का एक वर्क है। इसके साथ लेजेंड ऑफ गुड वुमेन और द पार्लियामेंट ऑफ फाउल्स करके भी इनका एक वर्क है। ठीक है, उम्मीद है आप चीज़ें समझ पा रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52। अगर आप देख पा रहे हैं तो 52 नंबर का क्वेश्चन है, who wrote the novel Astrophel. Options आपको दिए गए हैं Philip Sidney, Edmund Spenser, Ben Jonson या सैमुअल डैनियल। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी एडमंड स्पेंसर ने एस्ट्रोफेल नाम का वर्क लिखा था। अगर मैं बात करूं एस्ट्रोफेल एंड स्टेला किसने लिखा था, तो जो एस्ट्रोफेल एंड स्टेला नाम का वर्क है वो लिखा था आपका फिलिप सिडनी ने। इन दोनों को आप कंपैरिजन में लिख सकते हैं। मैं फिर से बता दूं, जो एस्ट्रोफेल नाम का वर्क है वो किसने लिखा है, एडमंड स्पेंसर ने। और एस्ट्रोफेल एंड स्टेला नाम का जो वर्क लिखा है वो किसने लिखा है, फिलिप सिडनी ने। ठीक है, उम्मीद है चीज़ें आपको क्लियर हो रही होंगी। अगर बात करूं ऑप्शन नंबर ए यानी फिलिप सिडनी की, तो फिलिप सिडनी एक तो इनका फेमस वर्क है आपका एस्ट्रोफेल एंड स्टेला, इसके साथ साथ ऑस्ट्रिया रिडक्स करके भी इनका एक वर्क है, किसका, फिलिप सिडनी का। ऑस्ट्रिया रिडक्स माफ़ कीजिएगा ये आपका जॉन ड्राइडन का है। इनका आपका जो फिलिप सिडनी का वर्क है मैंने आपको बताया एलिजाबेथन एज के हैं। ऑस्ट्रिया रिडक्स आपका जॉन ड्राइडन का वर्क है, इसको आप ध्यान रखेंगे, आप कंफ्यूज नहीं होंगे।
The defence of poesy और आर्केडिया वर्क किसके हैं? फिलिप सिडनी के हैं। The defence of poesy और आर्केडिया नाम के जो वर्क हैं वो हैं आपके फिलिप सिडनी के, ठीक है। अगर मैं बात करूं एडमंड स्पेंसर की तो एस्ट्रोबन नाम का वर्क तो इनका था ही था। और एडमंड स्पेंसर कौन सी एज से बिलोंग करते हैं? एलिजाबेथन एज से बिलोंग करते हैं। एडमंड स्पेंसर ने कुछ वर्क और लिखे जिसको हम लोग फेयरी क्वीन और इपीथैलेमियन और प्रोथैलेमियन के नाम से जानते हैं। मैं फिर से बता दूँ, एक तो इनका आपका फेयरी क्वीन लिखा था, इसके साथ साथ इपीथैलेमियन और प्रोथैलेमियन करके इनका वर्क है किसका? एडमंड स्पेंसर साहब का। और ये भी आता है कि एडमंड स्पेंसर को किसने पोएट्स पोएट किसी किसने कहा था, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। इसका आंसर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगा। यदि अगर आपको आता है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि पोएट्स पोएट इन्हें किन्हें कहा था, किसने कहा था। ऑप्शन नंबर सी यानी बेन जॉनसन की अगर मैं बात करूँ तो every man in his humour और every man out of his humour नाम के वर्क आपके बेन जॉनसन साहब ने लिखे थे। और सैमुअल डैनियल का एक ही वर्क आपका एल टी के एग्जाम में पूछा जाता है जिसको हम लोग डीलिया के नाम से जाने जाते हैं। ये सभी वर्क इंपॉर्टेंट हैं इन राइटर्स के। अब मैं बढ़ता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन यानी 53 की ओर। 53 नंबर का क्वेश्चन है आपके सामने, which one is related to Francis Bacon. आपको डिफरेंट डिफरेंट लाइफ टाइम दिए गए हैं। ऑप्शन नंबर ए है आपका 1564 से लेकर 1623, बी है 1608 से लेकर 1674, सी है 1795 से लेकर 1821 और डी है 1591 से लेकर 1626। तो इसमें से फ्रांसिस बेकन का लाइफ टाइम कौन सा है? इसका ऑप्शन नंबर डी सही आंसर होगा, 1561 से लेकर के 1626 ये आपका फ्रांसिस बेकन का लाइफ टाइम है। फ्रांसिस बेकन को हम लोग फादर ऑफ इंग्लिश नोवेल के भी नाम से जानते हैं और फादर ऑफ नोवेल हम किसे कहते हैं? मोंटेगनी को कहते हैं। इन दोनों में आपने कंफ्यूज नहीं होना है। मैं फिर से बता दूं, father of English novel Francis Bacon और फादर ऑफ नोवेल हम किसे कहते हैं? मोंटेगनी को कहते हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूं अदर ऑप्शन की, जैसा कि आपको ऑप्शन नंबर ए में आपको दिख रहा होगा, ऑप्शन नंबर ए में दिया दिया गया आपका 1564 से लेकर के 1623। अगर यहाँ पे अगर 1616 होता तो ये किसका लाइफ टाइम होता आपका? शेक्सपियर साहब का लाइफ टाइम होता, यदि अगर यहाँ पे 1616 होता तो। शेक्सपियर जिन्हें कि हम लोग बार्ड ऑफ एवॉन के नाम से भी जानते हैं, किनको? शेक्सपियर को। किस नाम से जानते हैं? बार्ड ऑफ एवॉन के नाम से जानते हैं। और शेक्सपियर को भी कहीं कहीं पे आपको फादर ऑफ इंग्लिश लिटरेचर देखने को मिलेगा। और जो शेक्सपियर के ऊपर जो पहला वर्क लिखा था वो लिखा था आपका बेन जॉनसन साहब ने। शेक्सपियर के ऊपर पहला क्रिटिकल वर्क किसने लिखा था? बेन जॉनसन ने लिखा था। अगर मैं बात करूँ ऑप्शन नंबर बी यानी 1608 से लेकर 1674, ये काफ़ी जाने पहचाना आपका डेट ऑफ स्पाम है। तो ये जो डेट स्पाम है ये है आपका किसका? जॉन मिल्टन साहब का, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट राइटर हैं, जिन्हें हम लोग किस नाम से जानते हैं? लास्ट मैन ऑफ रिनेसेंस के नाम से जानते हैं जॉन मिल्टन को। और फ्रांसिस बेकन को हम लोग रिनेसेंस मैन के नाम से जानते हैं। इन दोनों में आप ध्यान रखिएगा, लास्ट मैन ऑफ रिनेसेंस के नाम से हम किसे जानते हैं? जॉन मिल्टन को। और रिनेसेंस मैन के नाम से हम किसे जानते हैं? फ्रांसिस बेकन को। जॉन मिल्टन की अगर बात करूं तो एक तो इनका फेमस वर्क आपको बताई है पैराडाइज लॉस्ट इनका इनका है। इसके साथ साथ कोमस करके भी इनका वर्क आता है जॉन मिल्टन का।
अगर मैं बात करूँ 1795 से लेकर के 1821, ये लाइफ टाइम है आपका किसका, जॉन कीट्स साहब का, जिन्होंने ode on a Grecian urn लिखा था। और भी इनके कई सारे वर्क हैं जॉन कीट्स के। और जॉन कीट्स कौन सी एज से बिलोंग करते हैं आपका, रोमांटिक एज से बिलोंग करते हैं जॉन कीट्स साहब। जी ए एन गैन करके आप इनके तीन वर्क याद रख सकते हैं। जी ए एन गैन, जी से आता है आपका ode on a Grecian urn, A से आता है आपका ओड टू ऑटोमन, और एन से क्या आता है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। एन से कौन सा ओड आता है जॉन कीट्स साहब का। नेक्स्ट को नेक्स्ट जो ऑप्शन जो आपको दिया गया है ये मैंने आपको बता ही दिया फ्रांसिस बेकन के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 54 नंबर का क्वेश्चन। इससे पहले मैं आपको थोड़ा सा अपने पेड बैच के बारे में बता दूं। दो हज़ार रुपये मेरे पूरे पेड बैच की फ़ीस है, जिसमें आपको 50 से 60 लेक्चर की आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिलेंगे। इनमें से आपको हफ्ते में या आपका तीन चार लेक्चर के बाद एक हमारी लाइव क्लास भी होगी। जो 50 से 60 लेक्चर होंगे साथियों, ये मैं आपको बता दूँ, हर एक लेक्चर में आपके 10 एम सी क्यू इसी तरह के तरीके से डिस्कस किए जाएंगे। ये सारे एम सी क्यू कहीं से कॉपी नहीं होंगे, आपके syllabus बेस्ड और आपके एल टी के प्रीवियस ईयर के राइटर की और जो जो स्टडी हुई है, जितने राइटर्स पूछे गए हैं, जितनी टर्मोलॉजी पूछे गए हैं, उसी पैटर्न पे ये सारे एम सी क्यू आपके होंगे। और हर एम सी क्यू में चार ऑप्शन होंगे और इन हर चार एम सी क्यू के मैं लगभग छः से सात पॉइंट आपको बताते जाऊँगा। इसका मतलब सिंपल सा ये हुआ साथियों, यानी दस गुणा चार ये आपके चालीस तो आपकी मैं क्वेश्चन आपको कराऊंगा एक दिन में, दस आपके एम सी क्यू और चार चार उनके ऑप्शन। और हर चार ऑप्शन की मैं आपको छः छः चीज़ें कराऊंगा या छः या सात चीज़ें कराऊंगा। मिनिमम अगर आप छः भी लेके चलते हैं तो आपका 240 फैक्ट आपके एक दिन में लिख के तैयार होंगे। और ये सारे फैक्ट आपके इंपॉर्टेंट होंगे और आपका रिवीजन डे टू डे होता रहेगा हर ऑडियो को सुनने के बाद। नेक्स्ट अब मैं बढ़ता हूँ, अगर आपने ये बैच लेना है तो seven nine zero double six three six eight five six ये नंबर है, इस पर आप व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं। और आपने वीडियो को शेयर करना है, तब मैं यूट्यूब में इसी सीरीज़ को आपके एल टी के एग्जाम तक कंटिन्यू रख पाऊँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which writer is not related to Caroline age. ये मैं फिर से बता दूं, ये वीडियो मैं दोबारा बना रहा हूं, जो कि पार्ट एट था आपका, उसमें काफ़ी सारी गलत चीज़ें मैंने आपसे बता दी थी क्योंकि वीडियो काफ़ी जल्दबाजी में बनी थी। आज मैं पूरी फुर्सत से वीडियो को बना रहा हूँ, तो आज शायद मुझे लगता है कि चीज़ें गलत नहीं होंगी। तो कौन सा रिलेटेड करता है कैरोलिन एज से, कौन सा रिलेट नहीं करता है। ऑप्शंस आपको दिए गए इसमें। पहला आपको दिया गया है John Milton, John Donne, John Webster और जॉन ड्राइडन। इसका सही आंसर आपका जॉन वेबस्टर आपका कैरोलिन एज से बिलोंग नहीं करते हैं। तो जॉन वेबस्टर कौन सी एज से बिलोंग करते हैं आपका, एलिजाबेथन एज से। एलिजाबेथन एज की अगर हम बात करें तो 1558 से लेके कब तक का इसका लाइफ टाइम रहता है, आपने मुझे बताना है कि 1558 से लेकर के कब तक एलिजाबेथन एज का लाइफ टाइम रहता है, मैंने आपको बता रखा है। ठीक है, ये मैंने लिख भी दिया, अब आपने कमेंट बॉक्स में फिर भी लिखना है अपनी रिवीजन के लिए। अगर मैं बात करूं ऑप्शन नंबर ए यानी जॉन मिल्टन की, अभी हमने इनके बारे में जाना था कि 1608 से लेकर 1674 इनका डेट ऑफ बर्थ है और लास्ट मैन ऑफ रिनेसेंस के नाम से हमने जानते हैं जॉन मिल्टन को। पैराडाइज लॉस्ट, पैराडाइज रिगेन ये इनके इंपॉर्टेंट वर्क हैं और कॉमर्स भी इन्हीं का वर्क है।
जॉन डन की अगर बात करूँ तो ये भी कैरोलिन एज के राइटर हैं, ठीक है, और ये मेटाफिजिकल पोएट्स में आते हैं जॉन डन साहब आपके, और ये मतलब एज ए आप ये लिखते हैं कि मोस्ट इमिनेंट राइटर हैं मेटाफिजिकल पोएट्स में जॉन डन। इनकी दो पोएम बहुत ही फेमस हैं जो आपके एग्जाम में पूछी जाएंगी, एक तो the flea करके और दूसरा अ वैलेडिक्शन फॉरबिडिंग मॉर्निंग। ये दोनों पोएम इनकी बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, a valediction forbidding mourning. The flea में आपके दो रोमांटिक लवर की बात की गई है और उनकी तुलना मक्खी से की गई है, और वैलेडिक्शन फॉरबिडिंग मॉर्निंग में जो कंपास होता है आपका प्रकार के दो, दो पाँव की तुलना की गई है प्रेम से। नेक्स्ट अब मैं बढ़ता हूँ ऑप्शन नंबर सी यानी जॉन वेबस्टर की ओर। तो जॉन वेबस्टर एलिजाबेथन एज के राइटर हैं। द डचेस ऑफ माल्फी करके आपने जॉन जॉन वेबस्टर का वर्क याद रखना है, द डचेस ऑफ माल्फी। इतना ही आपने पढ़ना है जॉन वेबस्टर के बारे में, यही वर्क याद रखना है, ज़्यादा आपके एलटी में ये राइटर कभी नहीं पूछे जाएंगे। नेक्स्ट आता है आपका ऑप्शन नंबर डी यानी जॉन ड्राइडन साहब, जो कि मैंने पिछली वीडियो में आपको गलत बताया था। जॉन ड्राइडन जो कि रेस्टोरेशन एज से बिलोंग करते हैं आपके जॉन ड्राइडन, और जिन्हें हम लोग क्या कहते हैं, फादर ऑफ इंग्लिश क्रिटिसिज्म भी हम बोलते हैं जॉन ड्राइडन को। और first official poet laureate of England भी किन्हें कहा जाता है, जॉन ड्राइडन को कहा जाता है। यही फर्स्ट ऑफिशियल पोएट लॉरिएट थे। और जो मैंने पिछली वीडियो में बताया था फादर ऑफ हिस्टोरिकल नोवेल, वो हम वॉल्टर स्कॉट साहब को कहते हैं, वॉल्टर स्कॉट को। नेक्स्ट आता है question number fifty five, art for art sake is a, art for art sake क्या है? क्या ये एक नियो क्लासिकल मूवमेंट है, रोमांटिक मूवमेंट है या विक्टोरियन ट्रेडिशन का मूवमेंट है, ये आपने बताना है। वीडियो को आप लाइक करेंगे अगर आप मेहनत को समझ रहे हैं, आप खुद ही समझिए कि इतनी सारी चीज़ें बताने में कितनी चीज़ें हमारी खर्च होती हैं, कितना समय हमारा जाता होगा। आप सभी लोग कंपटीशन कंपटीशन की तैयारी करने वाले स्कॉलर हैं, तो उम्मीद की जाती है कि आप वीडियो को छोटा भी करेंगे और छोटा करने के बाद लाइक करिए, फिर से आप बड़ा करके फिर से आप बड़ी स्क्रीन में वीडियो को देख सकते हैं। वीडियो को आपने शेयर ज़रूर करना है, विदाउट शेयर आपको और मेरा साथ एलटी तक नहीं रह पाएगा, ये मैं आपको बता रहा हूँ। All the competitors I request you to all. Next आता है आपका art for art sake is a movement, ये आपका रोमांटिक ट्रेडिशन का मोमेंट है जो मैंने पिछली वीडियो में आपको विक्टोरियन बता दिया था। तो रोमांटिक एज का मोमेंट है आपका आर्ट फॉर आर्ट सेक। अगर बात करूँ रोमांटिक एज की, तो इस एज में पोइट्री का डेवलपमेंट सबसे ज़्यादा किस एज में हुआ था? रोमांटिक एज में हुआ था। वर्ड्सवर्थ, कॉलरिज, सदे और कीट्स, ये सभी आपके रोमांटिक एज के राइटर्स हैं। अगर बात करूँ विक्टोरियन एज की, तो नोवेल का डेवलपमेंट किस एज में हुआ अगर आपसे पूछा जाता है, तो विक्टोरियन एज में नोवेल का और एसेज का सबसे ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ था विक्टोरियन एज में। नियो क्लासिकल एज की अगर बात करूँ तो क्लासिक्स क्लासिकल राइटर को जो कॉपी करने वाले थे, जैसे होमर हो गया, इलियाड हो गया, इनको जो कॉपी करने वाले राइटर थे उनको हम लोग नियो क्लासिकल ट्रेडिशन के राइटर बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number fifty six, who is regarded as the high priest of an age of prose and reason, किसे प्रोज एंड रीजन का हाई प्रीस्ट कहा जाता है? ऑप्शन आपको दिए गए हैं Alexander Pope, John Milton, Samuel Johnson या टेनिसन। इसका सही आंसर होगा आपका अलेक्जेंडर पोप को हम लोग high priest of an age of prose and reason के नाम से जानते हैं, अलेक्जेंडर पोप को। अलेक्जेंडर पोप के बहुत सारे वर्क आपके syllabus में और आपकी यूनिवर्सिटीज़ में लगे हैं, उन्हें भी आप लोग देखेंगे। और अलेक्जेंडर पोप का जो डेट ऑफ बर्थ है इंपॉर्टेंट है, 1688 से लेकर के 1744, 1688 से लेकर के 1744 आपका किसका लाइफ स्पैन है? अलेक्जेंडर पोप का लाइफ स्पैन है। और इनका अक्सर आपसे बर्थ भी पूछा जाता है, तो ट्विकनहैम, ट्विकनहैम करके एक जगह है यूके में, वहाँ पे इनका क्या माना जाता है? बर्थ माना जाता है अलेक्जेंडर पोप का। ऐसे ऑन क्रिटिसिज्म और ऐसे ऑन मैन करके इनके दो वर्क हैं और इसमें से ऐसे ऑन क्रिटिसिज्म में एक बहुत ही फेमस कोटेशन आपका आता है, वो अक्सर आपने सुना होगा, the little learning is the dangerous thing और little learning is a dangerous thing. ये आपका ऐसे ऑन क्रिटिसिज्म का ही कोट है जो कि अक्सर पूछा जाता है। जॉन मिल्टन के बारे में मैंने आपको बता ही दिया, पैराडाइज लॉस्ट, पैराडाइज रिगेन और इसके साथ साथ आपका कॉमर्स के लिए जाने जाते हैं जॉन मिल्टन साहब। सैमुअल जॉनसन की अगर बात करूं तो the dictionary of English language करके इनका एक बहुत ही फेमस वर्क है। पहली इंग्लिश डिक्शनरी इन्होंने निकाली थी किसने? सैमुअल जॉनसन ने। टेनिसन जो कि विक्टोरियन एज के राइटर हैं, अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन इनका पूरा नाम है, इसे भी आप ध्यान रखेंगे। और टेनिसन ने बहुत सारी पोएम्स लिखी थी, इनकी, इनमें इनका एक टिम्बकटू करके भी एक वर्क है जो कि पूछा जाता है, इसके लिए इन्हें अवार्ड भी मिला था। और टेनिसन वर्ड्सवर्थ के बाद पोएट लॉरेट बने थे या वर्ड्सवर्थ के पहले बने थे, ये आप मुझे बताएंगे। टेनिसन आपके पोएट लॉरेट भी बने थे और कब ये पोएट लॉरेट बने थे वो पूछा जाता है। 1829 इसका सही आंसर है। ये कब पोएट, पोएट लॉरेट बने थे आपका? 1829 में। कौन? Alfred Lord Tennyson. इनकी जो फेमस पोएम है यूलिसिस करके आपने नाम सुना होगा, यूलिसिस, जो कि किस वर्ड्स में लिखी गई थी, ब्लैंक वर्ड्स में या फ्री वर्ड्स में, ये भी आप मुझे, मुझे बताएंगे। लगभग 3 से 4 क्वेश्चन मैंने आपसे पूछे हैं जिनका जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए। आपने बस गूगल में सर्च करना और कमेंट में आपने पार्टिसिपेट करना है और औरों को भी आंसर देखने की और उन्होंने वहाँ पर क्या आंसर दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने आपको बता ही दिया है। अब लास्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। वीडियो को आपने लाइक करना है, शेयर आपने करना है अगर आप चाहते हैं कि एलटी तक हम दोनों का यानी आपको और हमारा साथ बने रहे तो। According to William Wordsworth the opposite of poetry is prose है, मीटर ऑफ फैक्ट है, पॉइंट ऑफ व्यू है या ऑल ऑफ the above है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी यानी मीटर ऑफ फैक्ट इसका सही आंसर है। ये एमसीक्यू थोड़ा सा डिफरेंट है अदर एमसीक्यू से। Thanks for watching this video. Course के लिए आप लोग, क्वेरी के लिए आप लोग नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। Thank you.